प्रश्णवली 4.3 का कोश्चन नंबर एक्जामपल कोश्चन नंबर 14 को सब्सक्राइब और यह कोश्चन बहुत ही महत्पूर्ण है प्राया यह परिच्छा में एक्जाम में पूछा ही जाता है और इधर बूड़ वाली परिच्छा होने वाली भी है तो यह कोश्चन ने बूड़ वाले विद्यार्थियों के लिए खासतोर से एक्जाम देने वाले विद्यार्थियों के लिए बहुत ही महत्पूर्ण है तो और इसमें भी मूल नीकालना है और मूल नीकालने की बात तो पिछले वाले वीडियो में बहुत बहुत सवाल को आप लोगों को बताएं हैं तो बेसिक कंसेप्ट तो आपको बन नहीं गया होगा तो स्टार्ट करते हैं अज सबसे पहले देखिए अम निम्न समी करनों के मूल गयात कीजिए पहला कोशन दिया पहला में है एक्स प्लस वन बाई एक्स बराबर का थ्री दिया एक्स इस नॉट एक्वल टू जीरो यह में यह इस इक्वेशन को आगे करके एक दुईखास समीकन के रूप में बना लेते हैं और उसके बाद इसका मूल लिखा लेते हैं व बवन और एक्स का स्लाव यहाँ एक्स लगाएंगे एक्साया और वन उसे एक्स में खुना करेंगे सट्रम było James 1 नीचे में बीडिस बन कर तो यहीं आ जागा ना एक स्क्वार प्लस वन बराबर का ऐसे ऐसे करेंगे फिर क्रोस मल्टिपिल्केशन तो थी एक्स हो गया ठीक है अब क्या करेंगे एकस स्क्वार और प्लस का है इधर ले आईए तो माइनस का 3 एक्स हो जाएगा प्लस का वन तो है ही बराबर जीरो अब क्या हो गया यह आपका दो इखास अमिकरन के रूप में मिल गया तो इसमें क्या करेंगे पहले डी निकालेंगे और डी निकालेंगे लिए ए बी सी सी काटा है थीक है यह निकल गया अब डी निकाल लेते हैं आखके टीवर बाबर क्या फ्रमूला क्या हूं स्था भीए स्क्राव माइनस प्लस फूर एसे लिए लिख लेकसे कितना माइनस का 3 तो माइनस का 3 कर लेंगे ठीक है अब माइनस फोर गुना एक कमान देखिए वन तो लिख दिए और सी का भी मान वन ठीक है यहां तक अब क्या हो जाएगा तीन तिया नौ हो जाएगा घटा चार बराबर का कितना आ गया फाइव अब देखिए फाइव जो निकला धनात्मक मान निकल गया है तो क्या होता है कि मूल अस्तित्त्य में होता है लिखेंगे इसका पर्योंग करेंगे चुकी ड्रीज ग्रेटर जीरो आधा अधा मूल क्या है अस्तित्व में है हूआ है यहां तक देखिए एक बार अब हम a space बना लेते हैं यहां से a space बना लेते हैं ठीक है अब देखिए यहां पर मूल अस्तित में हो गया है तो मूल निकाल लेना है केबल कैसे निकालेंगे मूल बराबर क्या formula होता है मूल बराबर minus b plus minus root d by root d by 2 यह formula होता है मान को रखेंगे b कमान देखिए b कमान कितना minus का 3 यहां भी minus है तो minus minus plus हो जाएगा तो केबल यहां पढ़ाएगा 3 अब plus minus root d कमान कितना root d कमान निकाले 5 तो 5 लिख देंगे by 2 into a कमान फिर चेक करें एक है तो लिख देंगे बराबर कितना हो गया 3 plus minus root 5 अब बाइ 2 अब क्या करेंगे alpha में plus वला लिखेंगे और beta में minus का लिखेंगे तो alpha बराबर कितना हो गया 3 plus कर लेंगे plus root 5 by 2 एक मान निकला और beta कमान लिख लेंगे 3 minus root 5 बटा 2 बीटा बराबर हो गया तो आपका यह दोनों answer हो गया जब आप d का मान जब d का मान आप का निकलेगा धनात्मक मान तो मूल अस्तित्त में होगा लेकिन दोनों मूल अलग अलग होगा देखें यह अलग है यह अलग है ठीक है अब हम दूसरा सवाल को शॉल्प करेंगे इसी का चौदा का दूसरा दूसरा सवाल में दिया वन बाई एक्स माइनस वन बटा एक्स माइनस टू बराबर का थ्री दिया है देखिए एक बार अब यह भी वह साही इससे मैसा ही है और बहुत ही महत पूर्ण सवाल है यह सवाल को प्राया पर इच्छा में पूछे ही जाते हैं इसलिए गौड से देखिए और मेरे वीडियो को सुरूश यहां तक देखें तो आपको बेसिक कंसेप्ट मिलेगा अगर मेरा वीडियो देखें यह कटे गा तो यह आएगा लिग देंगे एकस माइनोस टू मायनस का चीन लिखेंगे और फिर दख़ए एकस माइनस- टू से भाग लगएंगे यह कटेगा तो यह आएगा एकस में वां से गुणा करेंगे तो भूणा करेंगे когоओर॥ यहां तक आस फ़स्ट अब माइनस का 2x बराबर का 3 यहां तक एक बर देखिए अब हम उपर एस्पेस बना लेते हैं अब देखिए ऐसे आप क्या करेंगे यहां भी आप ऐसे ऐसे गुना करेंगे क्रॉस मल्टिप्लिकेशन ऐसे और ऐसे ऐसे नहीं कुछ मतलब एक है तो इसमें 3 से गुना कर लेना पहले तो कितना हो जाएगा 3x स्क्वाइर 3x स्क्वाइर माइनस का 6x और बरावर माइनस 2 यहां तक असपस्ट है अब देखिए क्या होगा 3x स्क्वाइर माइनस का 6x और यह माइनस का इधर आएगा तो हो जाएगा पलस में पलस का 2 बरावर 0 अब क्या हो गया यह आपका दू इगाल तो एभी सी मानते हैं आप का हो गया 3x स्क्वाइर का गूना क्लिक भूनाँ क्लिक भी बरावर 6 वह माइनस का 6 होगा जो कि x का गूनाँ क्लिक है और सी बरावर तो हो खिक वापका two डी निकाल लेना घुझक होता है द्फ का फॉर्मूला हाँ बीट क्यार मैंनस noi Yes 2 बीकर मॉस्की समेस कॉ तो मान शो सिक्स को स्क्यार कर लेंगे ठीक है अग्योग्योगा फोर गुना EPA मांठी ऊग्योगो फिर यृov फ्जिक है अब करेंगे च्छाच्य ersten सो बाराड़ा दूना 24 24 घट जाएगा तो बच गया आपका कितना आपका 12 का मान यहां भी क्या निकल गया धनात्मक मान अधनात्मक मान निकल गया नहीं जबनात्त मान नुकले गा तो क्या चीज़ क्या पड़िव होगा है डी में डी इज ग्रेटर देन जीरो जीरो से बरा है डी का मंद जीरो से बरा है डी इज ग्रेटर देन जीरो अत्त अत्ता क्या होगा मूल अस्तित्व में होगा जब मूल अस्तित्व में होगा जब मूल अस्तित्व में होगा तो हम मूल निकालेंगे न तो मूल निकालेंगे तो मूल बरावर क्या होता फॉर्मूला मूल बरावर फॉर्मूला होता है माइनस बी प्लस माइनस रूट डी बट्टा टू ए यह मूल बरावर ठीक है ना अब मान रखें मान रखेंगे तो बी का मान देखिए बी का मान देखिए माइनस का 6 है और यहां भी माइनस है तो कित स्कस्सध्राइक माइनोस णृटrecord कज दी कमान निकाने 12 सुभरा लिख देंगे बटता दो गुना 어 नहीं कमा देखिये एक हामार थियर निया तेक एक बर देगो कि अधिक है अब हम यहाँ से लिखते हैं स्पेस बना लेते हैं इतना इस इस Sok के बनादे जाते हैं और इसी स्पेस में हमको सॉल्व कर देना है देखिए यहाँ पर सिक्स कि प्लस माइनस यह रूट बारा जो है निकलेगा आपको टू रूट थ्री निकलेगा तू रूट थ्री निकलेगा आपको भीतर जाएगा यह रूट के भीतर दो गुने दो क्या हो जाएगा दो गुने दो गुने तीन चार्थिया बारा हो गया रूट में रूट से बाहर रूट से बाहर करते हैं तो दो पर करते हैं रूट के अंदर जाएगा दो गुने दो हो जाएगा ठीक है ना भीतर में जाएगा रूट के भीतर तो क्या होगा दो गुने द तो बाहर निकालेंगे तेक निकल गया ठीक है तो यह रूट 12 को हम लिए तूरूट 3 अब आई कितना 6 यहां तक स्पस्थ है अब देखें यहां पर यहां पर आप दू ऊपर में दू कॉमन ले सकते हैं 2 अधियर अधिए तो कॉमन लेंगे तो यहां पर कितना अब दू थे अच्रह प्लस माइनस दो तो कोमन ही लिए आगया तो कितना आगया थ्री कितना 6 यहां तक स्पस्थ है अब इसको काट सकते दू एक आई दू ती अच्छो दू से दू ती अच्छो कट गया न एक से यह कटा और दू ती अच्छो कट गया तो कितना आ गया आ गया 3 प्लस माइनस रूट 3 बट्टा 3 यह निकल के आया अब इसमें क्या करेंगे एक बार अलफा कमान प्लस बला ले लेंगे और एक बार बीटा कमान क्या लेंगे बीटा कमान माइनस का लेंगे अलफा कमान क्या लेंगे अलफा बराबर हो जाएगा 3 3 ठीक से लिए देते हैं 3 प्लस रूट 3 बाई 3 अलफा कमान हो गया ठीक है बीटा का मान क्या होगा बीटा का मान 3 माइनस रूट 3 बट्टा 3 और यही दुनों आपका मान हो गया गौर करने की बात है कि इसमें हम देखे कि D का मान धनात्मक निकला तो मूल अस्तुत में हुआ लेकिन मूल क्या होगा और समान होगा अलग अलग होगा जो कि यहां दिखाया गया यहां भी देखते हैं कि मूल क्या डी का मान धनात्मक मान निकला और निकला तो मूल अस्तुत में तो होगा लेकिन वो मूल अलग अलग होगा तो यहां भी अलग अलग होगा इस प्रकार से दोस्त दोनों कुश्टन ये कोश्टन और ये कोश्टन को शॉन किया गया मेरा वीडियो अच्छा लगे तो लाइक सिर और सब्सक्राब कीजिए ठैंक यू टेक केर